दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। और आज हम लोग प्रश्नावली चार दशमलव एक के प्रश्न संख्या दो के दूसरे भाग को सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहेगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या दो का दूसरा भाग है, दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल तीन सौ छः है, हमें पूर्णांकों को ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम लोग ये समझ लेते हैं कि क्रमागत क्या होता है, इसके बाद समझेंगे धनात्मक क्या होता है, इसके बाद समझ लेंगे कि पूर्णांक क्या होता है। ठीक है, तो देखिए यहाँ क्रमागत है। क्रमागत का मतलब होता है क्रम से, सीरियल से, लगातार। जैसे कि मान लीजिए कि अगर कोई संख्या एक है, ठीक है, तो इसका अगला संख्या जो होगा वह क्या होगा, दो होगा। इसका अगला संख्या क्या होगा, तीन होगा। इसका अगला संख्या चार होगा। इसी प्रकार से यह संख्या आगे की तरफ बढ़ता चला जाएगा। ठीक है, यानी कि एक एक बढ़ता चला जाएगा। लेकिन यहाँ और आगे कह रहा है कि धनात्मक। देखिए धनात्मक का मतलब ये होता है प्लस में, क्या होता है, प्लस में। इसको हम क्या बोलते हैं, धनात्मक बोलते हैं, धनात्मक। ठीक है, और एक संख्या होता है माइनस में, ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं ऋणात्मक। क्या बोलते हैं, ऋणात्मक। ठीक है, और इसके आगे है क्या, पूर्णांक। तो पूर्णांक संख्या हम किसे कहते हैं, देखिए प्राकृतिक संख्या और पूर्ण संख्या दोनों संख्या को मिलाने से क्या बनता है, पूर्णांक संख्या बनता है। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, पहला क्रमागत धनात्मक पूर्णांक संख्या को मान लेंगे x। ठीक है, तो लिखेंगे हल मान लिया कि पहला क्रमागत पूर्णांक संख्या बराबर x। ठीक है, इसलिए दूसरा क्रमागत पूर्णांक संख्या क्या हो जाएगा, देखिए x में एक जुड़ जाएगा। क्यों जुड़ जाएगा, क्योंकि यहाँ एक था, यहाँ क्या है दो, तो दो कब आया, एक में एक जोड़ेंगे तब दो आएगा, फिर दो में एक जोड़ेंगे तो तीन आएगा। ठीक है, तो इसलिए क्या होगा कि यहाँ एक प्लस हो जाएगा। ओके, और प्रश्न कह रहा है कि इस दोनों संख्या का गुणनफल कितना है, तीन सौ छः है। तो हम लोग यहाँ क्या करेंगे, गुना कर देंगे। तो लिखेंगे तब प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार x इंटू एक्स प्लस एक बराबर कितना है, तीन सौ छः है। कितना है, तीन सौ छः। तो लिखेंगे तीन सौ छः। ठीक है, अब इससे गुना करेंगे अंदर के दोनों संख्या में बारी बारी से। ठीक है, तो x में x से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, x का स्क्वायर, x से अगर हम एक में गुना करते हैं तो x एकम क्या होगा, x ही होगा, बराबर तीन सौ छः।
तो एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स और बराबर के बाद जो संख्या होता है प्लस में, उसको बराबर से पहले माइनस में लिखते हैं और माइनस वाले को बराबर से पहले प्लस में लिखते हैं। तो प्लस का तीन सौ छः है तो क्या हो जाएगा, माइनस का तीन सौ छः बराबर शून्य। लिखेंगे चूंकि यह द्विघात समीकरण का व्यापक रूप A x square plus B x plus C बराबर शून्य के रूप का है, के रूप का है, इसलिए उपरोक्त समीकरण द्विघात समीकरण है, द्विघात समीकरण है। ठीक है, देखिए यहाँ ए एक्स स्क्वायर है और यहाँ क्या है एक्स स्क्वायर, यहाँ बी एक्स है, यहाँ एक्स है और यहाँ सी है, तो यहाँ क्या है माइनस का तीन सौ छः, यानी कि इस रूप का है। ठीक, तो ये क्या हो जाएगा, द्विघात समीकरण हो जाएगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार की कोई डाउट हो, कोई दिक्कत हो, कोई परेशानी हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और इससे पहले का वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो unlock study के प्ले लिस्ट में जाकर इससे पहले का सारा वीडियो देख सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।